हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक पर्टिकुलर न्यूज़ से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, उस शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, उस शेयर के बारे में फाइनेंशियल एज वेल एज सब चीज़ उसके बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो के लास्ट तक बने रहना। ओके, इस बड़ी बेहतरीन वीडियो और ये वीडियो उनके लिए स्पेशली बनाई जा रही है जो कि अगर रिस्क लेना चाहते हैं। देखिए, रिस्क मार्केट में हमेशा रिस्क रहती है, चाहे आप कितना भी अच्छा शेयर खरीद लो, कितना ही बेकार शेयर खरीद लो। तो ये शेयर देखिए अच्छा भी है, ओके, और एक ऐसी न्यूज़ है कि ये शेयर आपको भाग सकता है और बड़े रीजनेबल प्राइस पे, बड़े RISK REWARD RATIO वाले जो कहते हैं ना, बड़े रीजनेबल RISK REWARD RATIO पे आपको ये शेयर मिल रहा है। तो उससे रिलेटेड बातें करेंगे। आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। बट बिफोर that आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, आप हमारे channel boss of Indian share बाजार, जो आपकी खुद का चैनल है, उसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए ताकि हम साथ में मिलकर ग्रो कर सके। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दे रखे हैं, अगर आपका डीमैट और ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है, यहाँ पर ये लिंक है, यहाँ पर क्लिक करें, फ्री में आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा। किसके साथ? एंजल ब्रोकिंग के साथ। और एज वेल एज नीचे एक और लिंक है, इस पर क्लिक करेंगे तो श्री राम जी का अयोध्या में मंदिर बन रहा है, इसके लिए कुछ चैरिटी करिए, दान करिए। और आपको पता ही है, जब हम दान देते हैं अच्छे काम में तो हमारी जो पूंजी है वो हमेशा बढ़ती है। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। सबसे पहले जिस शेयर से रिलेटेड हम बातें करने जा रहे हैं, बताना चाहता हूँ आज के दिन में 1.82% गिरा है। 5 डेज का चार्ट पैटर्न देख लीजिए, 5 डेज से कंटिन्यूसली गिरता जा रहा है। 1 मंथ का चार्ट पैटर्न देख लीजिए, देखिए नेगेटिव। 6 मंथ का चार्ट पैटर्न देख लीजिए, ओके, कभी ये 212 रुपये पे शेयर चलता था और आज की डेट में अगर हम देखें तो 300 कुछ रुपये तक ये 325 तक गया था। 1 ईयर का अगर मैं चार्ट पैटर्न की आपको बात करूं तो देखिए 125 रुपये का शेयर था और 325 तक होते हुए आया है। तो आप समझ सकते हैं कि ये शेयर किस तरीके का, कितना बेहतरीन शेयर आपको नज़र आ रहा है। अगर बात करें इसके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की तो यहाँ पर देख लीजिए मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ये भी आपके सामने है। ओके, यहाँ पर सब चीज़ अच्छा नज़र आ रहा है यहाँ पर। बट यहाँ पर देखें तो इसमें जो गिरावटें आती है ना, वो भी अच्छी खासी बड़ी गिरावट आती हुई हमें नज़र आती है और कंपनी भागती है तो उसी तरीके से भागती हुई भी हमें नज़र आती है। <coughs> सॉरी, अगर बात करें यहाँ पर आप देख लीजिए 52 वीक लो तो 123 रुपये का ये शेयर था 23 मार्च को। 52 वीक हाई की बात करें तो 4 मार्च को 334 रुपये का ये शेयर हमें नज़र आया। लगभग 40% की हिस्सेदारी, सॉरी यहाँ पर डिलीवरी बेसिस पर शेयर खरीदे गए हैं। ओके, यहाँ पर देख लीजिए 3,81,251। और अगर हम बात करें कंपनी इन्फॉर्मेशन में तो देखिए प्रमोटर्स का 64% की हिस्सेदारी है, पब्लिक के पास 35% की हिस्सेदारी है। और dividend देने के मामले में कंपनी काफ़ी अच्छी है। 2020 में देखिए ये दो बार dividend दे चुकी है, 16 रुपये का, 21 रुपये का। तो आप खुद समझ सकते हैं dividend देने में तो कंपनी माहिर है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो कोई यहाँ पर शेयर जो गिरवी है, ओके, 22% के शेयर गिरवी है। बट आपको बताना चाहता हूँ कि ये जब 25 से ज़्यादा बढ़ जाता है ना तब एक चिंताजनक वो होता है रेशो, बट अभी यहाँ पर 22% की हिस्सेदारी यहाँ पर गिरवी रख रखी है, तो कंपनी is making profit, तो कोई इशू नहीं है। ओके, यहाँ की तरफ अभी देख सकते हैं। और जो न्यूज़ है उससे रिलेटेड ओके, तो शायद इसमें और ग्रो अप आए इस शेयर में और ये शेयर आपको भागता हुआ 400 की तरफ बढ़ता हुआ नजर आए। यहाँ पर अगर हम देखते हैं 1 डे 1 मंथ तक ये गिरता हुआ नजर आता है। ओके, एक साल का अगर चार्ट पैटर्न देखते हैं तो 104% के रिटर्न एक साल के अंदर अंदर दिया है, तो आप खुद समझ सकते हैं। 125 रुपये का शेयर ओके आज 325 रुपये तक होते हुए आया, मतलब पर शेयर 200 रुपये का इजाफा देते हुए नजर आया, वो भी छोटा शेयर। और अगर 10 ईयर्स की बात करें तो 117 रुपये का शेयर है। देखिए इसे रिकमेंड करने का, इस शेयर को रिकमेंड करने का केवल एक ही रीज़न है, वो है सिंपली ओके वो न्यूज़ है, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। अदरवाइज मैं इस शेयर को आपको सजेस्ट नहीं करता, बट आ जाते हैं। ओके, अगर बात करें हम किस शेयर से रिलेटेड बातें कर रहे हैं तो वो हम बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं dividend तो कंपनी दे ही रही है, BONUS भी देख लीजिए 1:1 का 2011 में BONUS भी दिया है। ओके, स्प्लिट भी 2011 में एक बार स्प्लिट भी हुआ है, तो कंपनी BONUS भी दे रही है, स्प्लिट भी दे रही है, dividend भी दे रही है, और क्या चाहिए। एज वेल एज बात करें किस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं तो देखिए कंपनी का नाम मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले। तो कंपनी का नाम है Hindustan zinc limited. Hindustan zinc limited ये कंपनी का नाम है और इससे रिलेटेड क्या खबर है ओके हम जान लेते हैं। तो इससे रिलेटेड खबर ये है कि प्रमोटर्स इसमें एक गवर्नमेंट है ओके, जिसके पास लगभग 29.59% की हिस्सेदारी है और वो सारी की सारी अपनी हिस्सेदारी बेच रही है। वो सारी की सारी अपनी हिस्सेदारी इस कंपनी से बेच देगी और जब ये कंपनी से अपनी हिस्सेदारी बेच देगी तो आपको बताना चाहता हूँ ये शेयर आपको तूफान की तरफ भागते हुए नजर आएगा। <clears throat> Okay, तो इससे रिलेटेड सुप्रीम कोर्ट में बहुत जल्दी सुनवाई होने वाली है। ओके, वो सब चीज़ आ जाएगा तो ये शेयर आपको आग की तरह भागता हुआ नजर आएगा। और हमें अगर न्यूज़ पता है तो हमें अच्छे शेयरों को पहले ही अक्यूमुलेट करना चाहिए। ओके, अगर न्यूज़ आएगी तो ऑब्वियसली बात है फिर तो 5 10% 20% भागता हुआ नजर आएगा। और तो फिर उस मामले में हमारा जो हाथों से होता है ना कि एक मलाई निकल जाना, तो वो बात हो जाएगी, बाकी और कुछ नहीं है। अगर बात करें लार्ज कैप कंपनी है, 1,19,724 करोड़ रुपए का यहाँ पर मार्केट कैपिटल नजर आ रहा है। पी रेशो देखिए केवल 17 के पी पे चल रहा है। ROCE की बात करें तो 21 का ROCE है जो काफ़ी बेहतरीन है। Okay, as well as debt equity ratio की बात करें तो देखिए 0.25 का यहाँ पर डेट इक्विटी यहाँ पर रेशो नज़र आ रहा है। और हम यहाँ पर देख लेते हैं सेल्स, तो देखिए इस कंपनी का सेल्स देख लीजिए 2018 में 6277 करोड़ रुपए की सेल्स थी।
ओके, इसके अलावा यहाँ पर देखिए दिसंबर में तो इस क्वार्टर में भी देखिए 6000 करोड़ रुपए की सेल्स नज़र आ रही है, जो कि पहले हमें गिरती हुई नज़र आई, फिर उसके बाद देखिए बढ़ती हुई नज़र आ रही है। तो कंपनी आप का बिजनेस कर रही है। प्रॉफिट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं 2200 करोड़ रुपए का प्रॉफिट इसने जनरेट किया है। ओके, जो कि यहाँ पर या तो इस क्वार्टर में ज़्यादा था या इस क्वार्टर में। उसके बाद देखिए अगर हम यहाँ पर देखें मार्च 2019 से लेके अभी तक का सबसे बड़ा, मतलब पिछले 2 साल में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट अब इस बार होता हुआ नजर आया है। अगर हम ईयरली बेस पे ही बात करते हैं तो ईयरली बेस पे भी यहाँ पर देख लीजिए आपके सामने रिजल्ट है। ओके, अभी तक का जो यहाँ पर सेल्स है पिछले 12 महीने 20,000 करोड़ की सेल्स है और प्रॉफिट भी देखिए यहाँ पर 6873 करोड़ रुपए का, 38 करोड़ रुपए का प्रॉफिट है। तो कंपनी एटलीस्ट का यहाँ पर बिजनेस करती हुई हमें नजर आ रही है। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी का रिजर्व्स अच्छे खासे है, 35,796 करोड़ रुपए के रिजर्व्स है। बोरोइंग की बात करें, कंपनी पहले मार्च 2016 तक डेट फ्री थी, फिर उसके बाद कर्जा आया, ओके, यहाँ पर फिर चुकाया, फिर कर्जा लिया, तो अभी 9,000 करोड़ रुपए के आसपास का कर्ज है, बट कोई इशू नहीं है, कंपनी के पास अच्छा खासा रिजर्व्स रखा हुआ है। इन्वेस्टमेंट की बात करें 15,000 करोड़ रुपए का कंपनी ने इन्वेस्ट कर रखा है। कैश इक्विवेलेंट की बात करें 12,000 करोड़ रुपए का कंपनी का कैश है। और क्या चाहिए, कैश फ्रॉम कैश फ्लो की बात करें तो 6621 करोड़ रुपए का कैश फ्लो। और अगर बात करें यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग तो 64% 65% की हिस्सेदारी प्रमोटर्स की है, 1% के आसपास की हिस्सेदारी यहाँ पर FIIs की है, DIIs के पास भी लगभग 2.5% की है। और अभी पब्लिक के पास कितनी है, पब्लिक के पास है केवल 1.82% की हिस्सेदारी, जो कि कुछ भी नहीं है। बट अगर बात करें गवर्नमेंट की तो गवर्नमेंट के पास लगभग 30% की हिस्सेदारी है और जो कि बेचने वाली है। और जब यहाँ पर ये बेचेंगे ना तो कौन खरीदता नजर आएगा, ये दो जो है ना FIIs और DIIs, ये हमें खरीदते हुए नजर आएंगे इस पूरी की पूरी हिस्सेदारी को। अभी तो शेयर ही नहीं है तो वो खरीदेंगे क्या, बट अभी एक बार गवर्नमेंट बेच देगी तो FIIs DIIs बेचेंगे, और FIIs DIIs एक बार बेचना शुरू किया तो ये शेयर आग की तरह भागता हुआ नजर आएगा, फिर हाथ में नहीं आएगा। और फिर शेयर भाग रहा है, शेयर भाग रहा है ये सोच के फिर हम उस शेयर में एंट्री भी नहीं लेंगे। आपको पता ही है जो हमारा साइकोलॉजी होती है वो आपको सिंपल पता है, ह्यूमन साइकोलॉजी जिसे कहते हैं। अगर यहाँ पर हम देख लेते हैं तो देखिए यहाँ पर अच्छा खासा ये लेवल पे आपको मिल रहा है। ओके, यहाँ पर अभी अच्छी खासी गिरावट ऑलरेडी हो चुकी है। अगर थोड़ी बहुत और गिरावट हो सकती है तो थोड़ी बहुत और गिरावट हो सकती है। अगर बात करें यहाँ पर कितना, तो 240 रुपये तक ये शेयर आ सकता है, बट मुझे नहीं लगता कि इतना गिरेगा ये शेयर, क्योंकि जिस दिन मार्केट भागना शुरू किया, अभी मार्केट कंसोलिडेट करता है, आपको पता ही है निफ्टी 50 किस हिसाब से चल रहा है, आज भी कंसोलिडेट ही कर रहा है, जहाँ पर खुला वहीं पर ही बंद होता हुआ नजर आया। तो जैसे ही मार्केट थोड़ा सा अप उप जाएगा, जो कि मुझे लगता है कि इस वीक ख़त्म होते साथ, जो एक बार इसका एक्सपायरी ख़त्म हुई तो एक्सपायरी ख़त्म होते साथ एकदम अच्छा खासा मूव लेगा मार्केट, और जैसे ही अच्छा खासा मूव लेगा तो ये शेयर आपको भागता हुआ नजर आएगा। अच्छा खासा पैटर्न भी बना रहा है, RSI भी इसका बड़ा फेवरेबल है, 36 के RSI पे, 36 के RSI पे आपको ये शेयर मिलता हुआ नजर आ रहा है। तो इसलिए इसकी तरफ ध्यान दीजिए, काफ़ी अच्छा बेहतरीन शेयर मुझे नज़र आ रहा है। और न्यूज़ अभी मार्केट में आई नहीं है, ओके, आपको नज़र आ जाएगी, आप सर्च करेंगे तो शायद शाम तक आपको दिखा दे। बाकी मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव नज़र आ रहा है, ओके, और मैं भी बहुत जल्दी इसमें इन्वेस्ट करने वाला हूँ। तो ये मेरी थी। बाकी आपको जो इच्छा हो रही है, अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो थोड़ा सा रिस्क आप ले सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार, अपनी पॉकेट को देखते हुए। और काफ़ी बेहतरीन मुझे शेयर नज़र आ रहा है क्योंकि अच्छे खासे एक साल में भी इसने रिटर्न दिए हैं। बाकी पॉजिटिव चार्ट पैटर्न भी है, अगर नीचे आया तो ऊपर जाने की हिम्मत भी रखता है। और गवर्नमेंट का एक बार यहाँ पर DIVESTMENT हुआ तो आपको बताना चाहता हूँ ये शेयर भागता हुआ नजर आएगा। बाकी अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर पूछ लीजिएगा, ये अपनी स्टडी ज़रूर कर लीजिएगा। ये वीडियो कोई रिकमेंडेशन नहीं है, केवल नॉलेज पर्पज़ से मैंने आपको बताई है। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कमेंट शेयर करिए और हमारे channel boss of Indian share बाज़ार को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन को हिट करें ताकि फ़ौरन तौर पे आपको इस तरीके के अपडेट मिल जाए और हमारे चैनल को ग्रो करे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए दोस्तों। So thank you so much, God bless.